ठीक। नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि हम लोग पिछले दो लेक्चर से एक नए सीरीज की शुरुआत किए थे, जिसका नाम हम लोग रखे थे प्राचीन भारतीय समाज सीरीज, जिसके पहले अंक में हम लोगों ने बात किया था विवाह के बारे में कि विवाह कौन सा संस्कार है और विवाह के कितने प्रकार होते हैं। उसके बाद हमने दूसरे लेक्चर में यानी लास्ट के लेक्चर में हम लोगों ने बात किया था चार आश्रम के बारे में, तीन ऋण के बारे में और पंच महायज्ञ के बारे में। आज उसी कड़ी में हमारा तीसरा लेक्चर है, तीसरा वीडियो है, जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं पुरुषार्थ के बारे में और उसके अलावा बात करेंगे हम लोग संस्कार के बारे में। तो चलिए बिना देर के हुए आप कलम कॉपी निकाल लें हमेशा की तरह और आप हमारे साथ चीज़ों को लिखते चलेंगे ताकि ज़्यादा समय तक आपको याद रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले नंबर पे बात करें यदि हम लोग पुरुषार्थ की, तो हमेशा जैसा कि देखिएगा कि हम लोग जिस स्टाइल में पढ़ते हैं, पुरुषार्थ जो शब्द है वह दो शब्दों से बना है, पुरुष प्लस अर्थ, यानी कि पुरुष होने का क्या अर्थ है। लेकिन यह तो हमारा व्युत्पत्ति का सिद्धांत है, लेकिन आप यहाँ पे देखेंगे उसका मायने जो बताया गया है वह बताया गया कि पुरुषार्थ को दरअसल समाज में लाया गया था इसलिए कि मनुष्य और समाज, समाज का सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट मनुष्य है, तो मनुष्य और समाज की उन्नति कैसे हो सके उसके लिए जो एक लॉ बनाया गया, एक विधान बनाया गया, उसे हम लोग पुरुषार्थ कहे। पहले जो है पुरुषार्थ में चार चीज़ें होती थी, इसके चार फेजेस थे, जिसमें एक धर्म था, अर्थ था, काम था और मोक्ष था। लेकिन आगे चल करके जो है इसका तीन ही बचा इसमें से, धर्म, अर्थ और काम, क्योंकि ऐसा मानना था कि मोक्ष जो है वह सभी के लिए पॉसिबल नहीं था, इसीलिए आगे चल करके पुरुषार्थ में तीन ही आश्रम बचे, तीन ही चीज़ें बची, पहले जैसे चार थी वैसे नहीं रही। जैसे यदि हम लोग बात करें धर्म के बारे में, तो देखिए धर्म क्या है। धर्म दरअसल ध्री धातु से बना है और इसका मतलब होता है धारण करना या फिर अपने अस्तित्व को बनाए रखना। इसके बारे में यदि सोर्सेज की बात करें, मतलब धर्म से रिलेटेड जो कर्तव्य है उसके बारे में जिक्र किया गया है वेदों में, स्मृति में और धर्म ग्रंथ में इसका जिक्र किया गया है। यदि हम लोग अर्थ की बात करें तो अर्थ का मतलब है धन से, संपत्ति से, और इसका अर्थ इससे भी है कि समस्त यानी जीवन की समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए किसी भी साधन का या किसी भी माध्यम का प्रयोग करते हैं ताकि धन अर्जित कर सके और उस उन समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकें। यह अर्थ का मामला है।
महाभारत में और नीति शतक में इसके बारे में बात की गई है। महाभारत में कहा गया है कि अर्थ जो है वह परम धर्म है। नीति शतक में बात की गई है कि जिसके पास धन है वही कुलीन है, वही पंडित है, वही विद्वान है, वही गुणवान है, वही दर्शनीय है और वही एक अच्छा वक्ता है। यदि हम लोग आप स्तंभ की बात करें तो इसमें बताया गया है कि धर्म के अनुकूल सभी सुखों का उपभोग करना चाहिए किसी भी व्यक्ति को। और यदि मनुस्मृति की बात करें तो मनु ने कहा कि धर्म के विरुद्ध, मतलब धर्म के विरुद्ध अर्थ या काम करना जो है वह जायज नहीं है, वह इलीगल है, उसको सही नहीं बताया है मनुस्मृति में मनु ने। तीसरे नंबर पे बात करें इसके तीसरे हिस्से के बारे में, काम के बारे में, तो काम का मतलब है इंद्रिय सुख प्लस वासना। यहाँ पर काम का संबंध जो है दो चीज़ों से है, एक तो आपको इंद्रिय सुख से प्लस वासना से। लास्ट के लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था वानप्रस्थ आश्रम, सॉरी गृहस्थ आश्रम, जिसका जो शुरुआत है वह विवाह संस्कार के साथ होता है। जब हम लोग समापवर्तन संस्कार करते हैं उसके बाद विवाह होता है और उसके बाद हम लोग गृहस्थ जीवन में प्रवेश करते हैं। तो वहाँ पर भी हमने यही पढ़ा था कि इंद्रियों पर कंट्रोल प्लस अपने परिवार के साथ जीवन यापन करना। तो काम का मतलब यहाँ क्या है, वासना से संबंधित है और इंद्रिय सुख से। महाभारत में कहा गया है कि अब किसी भी व्यक्ति को अपने मन से तथा अपने हृदय से काम करना चाहिए। काम का मतलब अंग्रेजी में सेक्स, काम करना चाहिए ताकि संतान की उत्पत्ति हो सके। यानी आप अपने मन से, आप अपने दिल से, हृदय से किसी भी काम को, काम का मतलब यहाँ सेक्स है, ध्यान रखिए, कोई और काम नहीं, ताकि संतान की उत्पत्ति हो सके। मत्स्य पुराण में इसका जिक्र किया गया है कि धर्म रहित कार्य जो है, धर्म रहित काम, कार्य मैंने लिखा है कि धर्म रहित काम यदि नहीं है तो आप समझिए कि वह बंधुआ पुत्र के समान है। यानी कि बिना धर्म का आप काम करते हैं, फिजिकल रिलेशन इस्टेब्लिश करके अपने संतान की उत्पत्ति करते हैं, तो वह जो उत्पन्न होने वाला पुत्र है वह बंधुआ पुत्र की तरह है, वह अच्छा पुत्र की तरह नहीं होगा। मोक्ष की बात करें चौथे नंबर पे, तो मोक्ष किसे कहा गया है? मोक्ष का बेसिक अर्थ यह है कि ऐसा माना गया हिंदुओं में कि आपको जब तक मोक्ष प्राप्त नहीं होगा तब तक आप पृथ्वी पर आते रहेंगे जाते रहेंगे, मतलब आवागमन लगा रहेगा। लेकिन जिस व्यक्ति को मोक्ष प्राप्त हो जाता है उसका सीधा अर्थ यह है कि जन्म और मृत्यु का जो चक्र है उससे मुक्ति पा जाना। तो यह चीज़ें सबके लिए पॉसिबल नहीं थी, इसलिए कहा गया कि मोक्ष मिलेगा तो पुनर्जन्म और आवागमन से, यानी पृथ्वी पर जो आ रहे हैं बार बार और जा रहे हैं, उससे मुक्ति मिल जाएगी।
मोक्ष के सिद्धांत को भारतीय परंपरा में जितने भी दर्शन हुए हैं लगभग सभी ने स्वीकार किया है। सिर्फ चार्वाक के फिलॉसफी ने, यानी चार्वाक ने मोक्ष को स्वीकार नहीं किया है। उसने माना है कि मोक्ष जैसा चीज कोई नहीं होता है। समझ में आई बात? तो यदि मेरा ख्याल है कि यदि आप इस पुरुषार्थ के इतने सारे चीज़ों को यदि आपने समझकर अभी तक यहाँ तक देखा है तो इससे आने वाले सवाल को आप बहुत आराम से सॉल्व कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे हम लोग बात करेंगे, जो आज का हमारा दूसरा टॉपिक है, वह है संस्कार। तो हम लोग संस्कार के बारे में बात करेंगे। संस्कार के बारे में यदि सबसे पहले हम लोग बात करें तो यदि इसके व्युत्पत्ति यानी इटिमोलॉजी की बात करें कि इसका शब्द का जो व्युत्पत्ति है कैसे उत्पन्न हुआ है, तो देखिए संस्कार शब्द जो है वह सम उपसर्ग पूर्वक क्री धातु से उत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ है परिष्कार या शुद्धता या फिर पवित्रता। वैदिक साहित्य और ब्राह्मण साहित्य में इसका जिक्र नहीं मिलता है, इसलिए यहाँ पे क्रॉस किया हुआ है। यदि आपसे सवाल पूछा जाए कि वैदिक लिटरेचर में या फिर ब्राह्मण लिटरेचर में क्या संस्कार का जिक्र मिलता है, तो कहेंगे नहीं मिलता है। सवाल यह पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किस साहित्य में संस्कार का जिक्र किया गया है। अब आपके पास ऑप्शन में रहेगा वैदिक साहित्य रहेगा, उसके साथ ब्राह्मण साहित्य है, उसके अलावा गौतम धर्म सूत्र है, उसके अलावा मनुस्मृति है। तो गौतम धर्म सूत्र और मनुस्मृति में तो जिक्र किया गया है, लेकिन ऊपर के दो में जिक्र नहीं किया गया है। तो लिखिएगा, स्मृति ग्रंथों में सबसे पहली बार स्मृति ग्रंथों में संस्कार का जिक्र मिलता है और वहां पर बताया गया है कि टोटल 40 प्रकार के संस्कार हुआ करते थे। यदि गौतम धर्मसूत्र की बात करें तो इसमें अड़तालीस, फोर्टी एट प्रकार के संस्कार की बात की गई है। यदि मनु स्मृति की बात करें तो मनु ने 13 संस्कारों के बारे में बात की है कि 13 संस्कार टोटल होते हैं और जन्म से लेकर के मृत्यु के बीच इन 13 संस्कारों का पालन किया जाता है। बाद की जो स्मृति आई, बाद में जो स्मृति ग्रंथ लिखे गए उसमें 16 प्रकार के संस्कारों का जिक्र किया गया, जो कि सबसे ज़्यादा प्रचलित यही हुआ और सबसे ज़्यादा मान्यता इसी को प्राप्त है। इसलिए हम लोग उन तमाम 16 संस्कारों के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, उससे पहले कि हम लोग 16 संस्कार के बारे में पढ़ें, सबसे पहले आप पढ़ते हैं कि आखिर संस्कार की जो परंपरा है उसका ऑब्जेक्टिव्स क्या था, उसका क्या उद्देश्य था। तो यदि उद्देश्य की बात करें तो सबसे पहला जो उद्देश्य है वह है अशुभ शक्ति का निवारण, यानी कि वैसे शक्ति, मतलब आपके अंदर वैसे एनर्जी, निगेटिव एनर्जी से कैसे आप मुक्ति पाएं, इसके लिए संस्कार को यहाँ पर लाया गया कि यदि आप संस्कार का पालन करते हैं अपने जन्म से लेकर के मृत्यु तक, तब आपके अंदर किसी भी प्रकार का निगेटिव एनर्जी क्रिएट नहीं होगा, या फिर निगेटिव एनर्जी क्रिएट है तो उससे कैसे आप मुक्ति पा सकते हैं, इसके लिए जो है आपको संस्कार का पालन करना होता था। दूसरे नंबर पर भौतिक समृद्धि की बात की गई, जिसमें आपका बुद्धि, बल, धन, इन तमाम सारे चीज़ों का डेवलपमेंट हो सके।
तीसरे नंबर पे आपके स्पिरिचुअल डेवलपमेंट के लिए संस्कार जरूरी थे, यानी आप भगवान के बारे में जान सके, कैसे मतलब अपने बारे में, स्पिरिचुअलिटी खुद के ही बारे में है, तो आपका आध्यात्मिक डेवलपमेंट हो सके, आप इथिकली, आप मोरली जो है और बूस्ट हो सके और बेहतर हो सके नैतिक समृद्धि के लिए, और आपका कैरेक्टर और बेहतर तरीके से हो सके। यह संस्कार का उद्देश्य था, यह पांच उद्देश्य थे। अब हम लोग बात करेंगे आखिर कौन-कौन से संस्कार थे। तो पहले नंबर पर यदि संस्कार की बात करें तो आप लिखिए गर्भाधान संस्कार। पहला जो संस्कार है वह है गर्भाधान संस्कार। यह दो शब्दों से बना है, गर्भ प्लस धान, यानी गर्भ धारण करने का यह जो संस्कार है। गर्भ मतलब क्या, प्रेगनेंसी के बारे में बात है कि गर्भ धारण करने का संस्कार, यानी पहला जो संस्कार शुरू होगा वह महिला के गर्भ धारण करने से स्टार्ट होगा, और कोई भी बच्चा पुत्र या पुत्री जन्म लेगी तो उसके मृत्यु तक टोटल सोलह संस्कार का पालन किया जाएगा। तो पहला संस्कार गर्भाधान संस्कार होगा। कहा गया कि पत्नी के गर्भ में बीज स्थापित करना यह पति का काम है, और गर्भाधान संस्कार में पहला काम यही होता है। यह कह रहा है कि यह संस्कार पहले पॉपुलर नहीं था, लेकिन लेटर वैदिक यानी उत्तर वैदिक काल से यह कॉन्सेप्ट जो है, यह संस्कार ज़्यादा पॉपुलर हो गया। सूत्र में और स्मृति ग्रंथों की यदि बात करें तो उसमें बाकायदा टाइम का जिक्र किया गया है कि किस समय आप संभोग करके गर्भाधान संस्कार को आप एग्जीक्यूट कर सकते हैं, उसमें बाकायदा समय दिया हुआ है। प्रश्नोपनिषद की बात करें तो इसमें बताया गया है कि यदि आप दिन में संभोग करके गर्भ धारण करते हैं तब आपका जो बच्चा पैदा लेगा वह बच्चा दुर्बल होगा, अल्प आयु होगा, यानी कम दिनों तक जिएगा। ठीक, यदि इन केसेस यदि पति मतलब एबल नहीं है पत्नी को गर्भ धारण करवाने में, सेक्सुअल रिलेशन इस्टेब्लिश करने में, तो वैसे मतलब वैसे सिचुएशन में एक व्यवस्था की गई थी Ancient Indian Society में, वह व्यवस्था को कहते थे नियोग सिस्टम। यानी कि जब पति नपुंसक होता था, यानी जब वो सेक्स करने में असमर्थ है, यानी प्रेग्नेंट नहीं कर पाएगा, तो उस केस में पत्नी जो है पति के भाई के साथ सेक्सुअल रिलेशन इस्टेब्लिश कर करके प्रेग्नेंट हो सकती है, और इसी सिस्टम को जो है नियोग प्रथा कहा गया था। और कई मौक़ों पे शादियां भी करवाई करवा दी जाती थी यदि पति मर गया या फिर नपुंसक है तो उसके भाई के साथ। तो यह सिस्टम नियोग प्रथा कहलाता था और इसे कई बार सवाल पूछा गया, ध्यान रखिएगा।
लेकिन मनु ने जो है इस नियोग प्रथा के बारे में कहा है कि यह पशु धर्म है, ठीक। जबकि पराशर स्मृति में पराशर ने कहा है कि स्त्री स्नान करके ही पति के पास मतलब ऋतु काल में जाएगी, यानी कि जब गर्भ धारण करने की बात आई तो संभोग के बगैर गर्भ धारण नहीं हो सकता है। तो जब आप उस सिचुएशन के लिए, सेक्सुअल रिलेशन के लिए यदि आप पत्नी के पास जाते हैं, पत्नी पति के पास जाती है, तो उसको स्नान करके ही जाना है और ऋतु काल के बाद जाना है। ऐसा किसने कहा? ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा पराशर कह रहे हैं, ठीक। और यदि वो स्नान करके नहीं जाती है तो कहते हैं कि अगले जन्म में वो शुक्री सुअर के रूप में जन्म लेगी। यहाँ पे सुअरी लिखा हुआ है, शुक्री कर लीजिएगा। और इसमें यह भी कहा गया इस संस्कार के तहत ही कि किसी भी पिता का जितना पुत्र होता था तो यह माना जाता था कि वह आने वाले दौर में जब वह मरेगा तो स्वर्ग में उसको उतना ही ज़्यादा सुख मिलेगा। और यह कॉन्सेप्ट दरअसल साथियों यहाँ पर इसलिए है क्योंकि हमारा समाज उस समय पेट्रियार्कल था, इसीलिए यह कॉन्सेप्ट यहाँ पर है और कोई खास बात नहीं है। दूसरे नंबर पे बात करें, दूसरा जो संस्कार है, देखिए ऑर्डर में लिखा हुआ है, दूसरा संस्कार है पुंसवन संस्कार। पुंसवन संस्कार कब होता था? जब बच्चा गर्भ में गर्भधारण हो गया उसके बाद तीसरे महीने इस संस्कार को किया जाता था। किस लिए किया जाता था? पुत्र की उत्पत्ति के लिए देवताओं की पूजा की जाती थी जब चंद्रमा पुष्य नक्षत्र में होता था तब पुत्र प्राप्ति के लिए। बहुत क्लियरली मेंशन है क्योंकि हमारा समाज पैट्रियार्कल है तो पुत्र प्राप्ति के लिए ही देवताओं की पूजा की जाएगी। दूसरी बात कि बट वृक्ष का जो छाल है उसका रस निचोड़ करके स्त्री के नाक के दाएं छेद में डाला जाता था ताकि बच्चा जो है वह जिंदा रहे, हष्ट पुष्ट हो, मजबूत रहे, ऐसा ना हो कि उसको मतलब भ्रूण में ही वो चल बसे। कई बार होता है कि मतलब भ्रूण हत्या हो जाती है। भ्रूण हत्या तो खैर दूसरा टर्म है, मतलब गर्भ में ही बच्चा का डेड कर जाना। इसीलिए बच्चा गर्भ में ही डेड ना करे, इसलिए इस प्रोसेस को अपनाया जाता था पुंसवन संस्कार के तहत। तीसरा है सीमांतोन्नयन संस्कार। इसमें कहा जाता है कि यह चौथा से लेकर आठवां महीना तक जो है इस संस्कार को किया जाता था, यानी चौथे से लेकर आठवें महीने के बीच में इसको किया जाता था। इसमें क्या होता था, यह भी भ्रूण का दीर्घायु के लिए किया जाता था, यानी कि बच्चा जो है उसका उम्र ज़्यादा से ज़्यादा लंबा हो इसके लिए। और यहाँ पर किस लिए किया जाता था कि बच्चा गर्भ में ही ना मर जाए इसके लिए। और यहाँ पर किस लिए, बच्चा का उम्र लंबा हो इसके लिए। सीमांतोन्नयन संस्कार और किसके लिए, सीमांत का संबंध बाल से है तो वहां पर उनका बाल उठाया जाता था महिला का। क्यों? क्योंकि ऐसा माना जाता था कि जो प्रेग्नेंट वुमेन है उनके ऊपर भूत प्रेत मतलब जल्दी उनको पकड़ लेते थे, तो भूत प्रेत से मुक्ति पाने के लिए यज्ञ हवन पूजा करवाया जाता था और उनका बाल जो है मतलब केस उनके पति हाथ से उठाते थे।
और फिर वो मंत्र का उच्चार करती थी ताकि यह संस्कार पूरी तरीके से संपन्न हो सके। और यह कैसे किया जाता था? महिला जो है अपने बाल में सुगंधित तेल डाल करके जो है यज्ञ के मंडप में जाती थी और पति जो है उसका बाल उठा करके जो है मंत्र का उच्चार करता था और देवताओं से आवाहन करता था, उनकी पूजा करता था। समझ में आई बात? और वेद का उच्चारण करता था, वेद का जो मंत्र है उसके लिए। इतना करने के बाद यह संस्कार को माना जाता था कि यह संस्कार संपन्न हुआ, यानी कि महिला के ऊपर यदि कोई भूत प्रेत या कोई निगेटिव एनर्जी यदि उसके ऊपर मतलब अवतारी अवतार ले लिया है या फिर उसके ऊपर पकड़ लिया है भूत ने, तो उससे वह मुक्ति पा लेगी। <coughs> और ये सारा चीज़ किस लिए किया जा रहा है? ये सारा चीज़ इसलिए किया जा रहा है कि जो बच्चा आने वाला है पृथ्वी पर वह ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर हो, ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत हो। चौथा जो संस्कार है वह है जातकर्म संस्कार। इसके बारे में कहा गया कि बच्चा जब यहाँ पे अब चूंकि चार से आठ महीना हो गया, नौवें महीने बच्चा हो जाएगा, तो यहाँ पर बच्चा जन्म ले चुका है। बच्चा का नार काटने से पहले उसको स्नान करवाया जाता था, ठीक। और पिता जो है अपने पुत्र को पहली बार यहाँ पर छूता है, बस छूता था और साथ में सूंघता भी था। पहली बार माँ का दूध पीता है बच्चा, बच्चा पैदा लेगा तो पहली बार स्तनपान करेगा तो माँ का दूध पिएगा पहली बार। और बच्चा को मधु चटाया जाता था और साथ में ब्राह्मणों को ढेर सारा उपहार दे करके उनको उपहार भेंट किया जाता था, ठीक। यहाँ यह जात कर्म संस्कार है। पांचवें नंबर पे बात करें तो पांचवा संस्कार रखा गया नामकरण संस्कार। नामकरण का मतलब क्या है? नोमेनक्लेचर हम लोग केमिस्ट्री में भी पढ़ते थे, आदमी का भी नोमेनक्लेचर होता है, तो उसका नाम क्या रखा जाए? तो नाम रखा जाता था जब बच्चा पैदा ले लिया तो पैदा लेने के दसवें या बारहवें दिन बाद उसका नाम रखा जाता था। समझ में आ रही बात? कई सारे ग्रंथों में नामकरण को नामधेय संस्कार भी कहा गया है। इसमें बताया गया बृहस्पति स्मृति में कि बच्चा पब्लिक बिहेवियर में, लोक व्यवहार में जब इंटर कर रहा है तो पहला स्टेप उसका यही है, क्योंकि अब उसका नाम रखा रहा है। नाम रखाने का मतलब कि आप पूरे ऑडियंस को, पूरे पब्लिक को, पूरे जनता को आप देखते हैं कौन सा नाम किसका नाम है, किसका क्या अर्थ है, यानी यहाँ से उसका इंटरेक्शन स्टार्ट होना शुरू हो गया बच्चे का। क्योंकि नाम रखने से पहले माता पिता सोचते हैं, आसपास देखते हैं। इसीलिए बृहस्पति स्मृति में कहा गया कि लोक व्यवहार का पहला साधन यही है। दूसरा यह कहा गया कि जब आप बच्चे का नाम रखें तो बच्चे का नाम बहुत मनोहर हो। मनोहर मतलब जो मन को हर ले, एकदम खूबसूरत सा नाम हो, सुनते ही लगे आह हा क्या नाम है, तो मनोहर हो, मंगल सूचक हो।
मंगल सूचक मतलब मंगल मतलब अच्छा, मतलब अच्छा को वो सूचित करता हो कि यह अच्छा करेगा, ठीक। उसके अलावा सरनेम जो हो उसका दीर्घ अक्षर का हो, यानी बड़ा अक्षर का हो, ठीक। ये सारी चीज़ें यहाँ पर ध्यान रखना होता था। अभी आप लोग का भी मतलब चूंकि नेट जेआरएफ जो बच्चे करते हैं तो उनकी उम्र भी पच्चीस छब्बीस साल हो ही जाती है लगभग, तो आपकी भी शादी होगी आप लोगों की, तो बच्चे होंगे, तो आप लोग इन तमाम सारे संस्कार को फॉलो कीजिएगा। नामकरण संस्कार को तो खासकर आप लोग करेंगे, क्योंकि इतना ना सारा मतलब बरनी से लेकर के हम लोग इतना सारा नाम पढ़ लेते हैं, उसी में से कोई एक कैरेक्टर रख लीजिएगा। चलिए छठे नंबर पे यदि बात करें हम लोग, हाँ इसमें एक चीज़ें और यहाँ पर जिक्र किया हुआ है, उसको समझते हैं। ये पांचवा में ही है। यह बोला गया कि देखिए हमारा सिस्टम जो है इस समय वह तो वर्ण व्यवस्था से चल रहा है। तो वर्ण व्यवस्था हमारे चार हिस्सों में बटी हुई थी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो इसका जिक्र मनु ने कहा कि यार देखो ब्राह्मण जो होंगे, ब्राह्मण के बच्चे, उनका नाम मंगल सूचक होना चाहिए। मंगल मतलब नाम सुन के ही लगे कि वाह क्या करेगा, कितना अच्छा नाम है मंगल। और यदि क्षत्रिय वर्ण का बच्चा है तो उसका नाम बल सूचक होना चाहिए, ठीक है। जैसे जैसे एक आध नाम हो सकता है बीरवान या फिर कुछ कुछ नाम हो सकता है जिससे मतलब ताकत का प्रदर्शन हो। तीसरा, यदि वैश्य का बच्चा है तो वह धन सूचक उसका नाम होना चाहिए, मतलब उससे रिसोर्सेज का, प्रॉपर्टी का मतलब डिनोटिंग हो, डिनोट हो। और यदि शूद्र है और शूद्र का बच्चा है तो मनुस्मृति में तो शूद्रों का और महिलाओं की सबसे ज़्यादा निंदा की गई है, तो शूद्रों का जो नाम होगा शूद्र के बच्चे का, उसका नाम निंदक सूचक होना चाहिए। मतलब कि चलो यार नाम रख दिए, पैदा ले लिया, यही काफ़ी है, कुछ भी मतलब निंदा जिसकी हो सके, यह नाम ऐसा नाम होना चाहिए। सोचो किस लेवल का डिस्क्रिमिनेशन है यार नाम रखने में भी, मतलब नाम रखने से पता चल जाना चाहिए कि कौन किस वर्ण का है, ऐसा मनुस्मृति ने बनाया विधान। विष्णु पुराण की बात कही जाए तो विष्णु पुराण में कहा गया कि ब्राह्मणों जो है, ब्राह्मण के बच्चे या फिर ब्राह्मण अपने नाम के पीछे शर्मा लगाते थे, क्षत्रिय वर्मा लगाते थे, वैश्य गुप्त लगाते थे और शूद्र दास लगाते थे। यह सवाल नेट में पूछा गया है, इसलिए आप इसको ध्यान रखिएगा। अगला संस्कार की बात करें तो वह है निष्क्रमण। निष्क्रमण के बारे में बात करें तो यह जो है बच्चे के जन्म लेने के बाद तीसरा या चौथा महीना में इसको किया जाता था। यहाँ पर बच्चा जो है, बच्चा को माँ पहली बार गोद में लेकर घर से बाहर निकालती थी। समझ में आ रही बात? कब? तीसरा या चौथा महीना में। तो बाहर बच्चा निकलेगा तभी ना सूर्य का दर्शन होगा, तो पहली बार सूर्य का दर्शन होता है, सूर्य दर्शन प्लस बाहर के वातावरण से पहली बार वो जुड़ता है। उसके अलावा मतलब साथ में मंत्रोच्चारण का काम तो चलता रहेगा, जब तक वो मरेगा नहीं मंत्रोच्चारण चलता ही रहेगा।
यह निष्क्रमण संस्कार है। सातवां है अन्नप्राशन, यानी पहली बार भोजन ग्रहण करेगा बच्चा। अब धीरे धीरे देखो बच्चा अब कैसे कर रहा है, यहाँ से शुरू हुआ था गर्भ से, अब यहाँ खाना खा रहा है, धीरे धीरे बड़ा होगा तो आदमी खाने लगेगा। आदमी तो वो लोग खाते ही है ना अलग अलग तरीके से, कुछ लोग सावन में नहीं खाते हैं। तो अन्नप्राशन संस्कार में, अन्नप्राशन में क्या बात करेंगे, छठा महीना यह किया जाता था, यानी बच्चा का यदि छः महीना हो गया तब उसको पहली बार अन्न खिलाया जाएगा। साथ ही साथ अन्न में क्या, पका हुआ अन्न, कच्चा चावल नहीं, पका हुआ, और इसमें सामान्य तौर पे खीर वगैरह, तो पका हुआ अन्न खिलाया जाता था। और इसमें बच्चे को जो है पहली बार दूध, घी, दही और चावल, चावल में पका हुआ चावल, ये सारा चीज़ खिलाया जाता था पहली बार। गृह सूत्र में बताया गया कि मांस और मछली भी कराया जाता था, क्योंकि कुछ बच्चे हो मतलब मांसाहारी आ, मतलब उसको बनाने के लिए नहीं किया जाता था। आपको मतलब जानकर ये लगेगा कि यार मांस मछली नहीं करके पक्षी का मांस जो है वो खिलाया जाता था, ठीक। और पक्षी में भी कौन, भारद्वाज नामक, भारद्वाज नामक पक्षी का मांस खिलाया जाता था। क्यों? क्योंकि बच्चा जब बड़ा हो तो बोले तो उसके बोली में, वाणी में फ्लुएंसी हो, धारा प्रवाह बोले। भारद्वाज नामक पक्षी धारा प्रवाह बोलती है, इसीलिए उसी का मांस खा लो तो तुम भी धारा प्रवाह बोलने लगोगे। ये तो गजब का लॉजिक था, लेकिन ये करवाया जाता था। और साथ में मछली खिलवाया जाता था कि मछली जैसे एकदम मधुर आपकी आवाज़ हो, मधुर बोल पाए, इसलिए मछली और भारद्वाज नामक पक्षी का मांस खिलाया जाता था। आठवां जो संस्कार था वह था चूड़ाकरण संस्कार। चूड़ा मतलब बाल, तो चूड़ाकरण संस्कार मतलब यहाँ पर पहली बार अब बाल कटाया जाएगा। छह महीने का बच्चा हो गया, बाल बड़ा हो गया, अब तो बाल कटवाना ही पड़ेगा, तो बाल कटवाने का संस्कार था। इसके बारे में गृह सूत्र में जिक्र किया गया कि यह जो है बाल कटवाने का संस्कार या तो पहले साल या फिर तीसरे साल किया जाता था, जन्म से पहले साल या तीसरे साल किया जाता था। चूड़ाकरण संस्कार को चौल भी बोला गया है। बाल के बारे में कहा गया है कि बाल जब बच्चे का काटा जाता था तो काटने के बाद बच्चे के बाल को जो है गोबर के नीचे दफन कर दिया जाता था। ऐसा क्यों किया जाता था? गोबर के नीचे दफन करने के पीछे यह सिद्धांत था कि गोबर के नीचे यदि दफन कर देते हैं तो बाल का मतलब था क्या कि ये मेरा शरीर का अंग है, यानी शरीर का अंग से कोई बाहर में जो भूत प्रेत राक्षस पिशाच जो घूम रहे हैं वह हमारे शरीर के अंग को टच नहीं करे, इसलिए उसको जमीन में दफन कर दिया जाता था, ताकि बच्चा के ऊपर कभी भी भूत प्रेत का कोई मतलब ऐसा कोई बीमारी नहीं पकड़े।
हालांकि बच्चा बड़ा होता है तो कोई और भूत प्रेत का बीमारी पकड़ लेता है, लेकिन यहाँ पर नहीं पकड़े इसके लिए यह काम किया जाता था। समझ में आ रही बात? यदि इतना समझ रहे हैं तो फिर हम लोग आगे पढ़ते हैं। तो यहाँ तक आठवें, और इसमें एक और लिख लीजिएगा, जब बाल कट गया मतलब बाल पूरा छील दिया जाता था, कटना नहीं, बाल पूरा छील देना, तो उसके बाद उसके सर में जो है मक्खन का और दही का, उन दोनों को मिक्स करके उसका लेप लगा।